हलो दोस्तों नमस्कार अलवर अनाजमंडी में मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ और जैसे कि हमारे चैनल दौरापको दीजत ये डेली अलवर अनाजमंडी बाव की जानकारी दोस्तों लिए चलते हैं उसी क्रम में जान लेते हैं आज के अलवर अनाजमंडी बाव दोस्त लुटों कुछ आब कमेंट्स क्या बावरा तो दोस्तों कल अलवर मंडी मे न Zumal करीब करीब रहे हैं के का लुक्ते शुक्रय-धर कापास की आवक बनने पर हम आपको इसकी पूरी जानकारी दे देंगे और दोस्तो इसका बाव पर भी क्या इफेक्ट रहेगा वो जानकारी भी अगर नहीं जिन्स के रूप में बाजरे के आवक हो रही है और लगबग उसके जो बाव बने हुए है दो हजार से चोबिस तो क्वंटल करीब बना हुआ है और दोस्तो जैसी क्वालिटी उसी परकार के बाव बने हुए है जिसमें मोईस्ट्य रही है उसके बाव थोड़े कम बने हुए है तो दोस्तो चलते हैं आज के अनाज मंडी में जिन्सों के बाव की तरफ तो सबसे पहले चलेंगे सर्सों की कि तरफ तो दोस्तो तो सर्सों का भाव लगबग 600 रूप्य पति कुटल रहा जोके अलवर मंडी में 42 कंडिशन का भाव है यूंका भाव भी लगवग इस्तिर बना हुए 2650 रूप्य पति कुंटल करीब रहा जोका भाव लगबग 2923 रूप्य पति कुंटल रहा बाजरा दोस्तों जैसे मैंने आपको बताया है 2000 से लेके 2400 रोप रपती कुंटल करीब रहा है और भाव नहीं खुला है दोस्तों जैसे कि मैंने आपको जान करी थी ति कल अलवर मंडी में कापास की आवख हुई थी पर दोस्तों इसकी क्वालिटी जदा बड़े नहीं थी फिर भी और दोस्तों अगर अलवर मंडी में नहीं कापास की आवख जैसे भी होगी मैं आपको भाव की जानकारी देऊंगा दोस्तों ये रहे आज के अलवर नाज मंडी भाव धन्यवाद